हलो फ्रेंट मैं हूँ मीरा और मनो रंजन मस्साला इस यूटूब चैनल में दोस्तों आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको मैत की हाँ भै मैत की ऐसे धमाल ट्रिक बताने वाली हो जिसे देखकर आपके दोस्तों हैरान परिशान होंगे कि यार यह आपने कैसे कि तो दोस्तों चलिए देखते हैं वहाँ हैरान परिशान करने वाली धमाल ट्रिक सब्सक्राइब कीजिए मनो रंजन मस्साला को और इस बेल आइकान पर भी क्लिक कीजिए सबसे पहले मेरे वीडियो देखने के लिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा तभी आपको यहाँ मैट्रिक समझ में आएंगी तो दोस्तों यहाँ ट्रिक कुछ इस प्रकार है कि आप अपनी फ्रेंड को कोई भी एक फोर डिजिट का नमबर लिखने के लिए कईएगा तो मेरी फ्रेंड ने लिखा पांच हजार चार सो पैतीस पांच हजार चार सो पै देती हूं और इस नमबर को फोल्ड करके यहाँ पर रख देती हूं और फिर दोस्तों मैं अपनी फ्रेंड को एक और फोर डिजिट का नमबर लिखने के लिए कहती हूं तो मेरी फ्रेंड ने लिखा दो हजार चेसो पैतालीस अब दोस्तों अब मेरी बारी है नमबर लिख लिखने की तो मैं लिखती हूं साथ हजार तीन सो चोपन और फिर बाद में दोस्तों मैं अपनी फ्रेंड को एक और फोर डिजिट का नंबर लिखने के लिए कहती हूं तो मेरी फ्रेंड ने लिखे 3510 अब देखिए दोस्तों लास्ट स्टेप है अब मेरी बाई है दोस्तों फोर डिजिट का नंबर लिखने की तो मैंने लिखे 6490 अब दोस्तों अपने फ्रेंड को मैं इन सभी नंबर की टोटल करने के लिए कहती हूं तो दोस्तो इन सभी नंबर्स की टोटल आती है 25,435 अब दोस्तो मैं अपनी फ्रेंड को इस चिट को खोलने के लिए कहती हूँ ये देखिए दोस्तो ये देखिए इसमें भी दोस्तो सेम नंबर निकला है ये देखिए आपना एंसर आये तब 25,433 तो ठीक उसी प्रकार इस में भी दोस्तो ये देखिए 25,433 नंबर निकला है तो दोस्तो यहां देखकर मेरी फ्रेंड हैरान होंगी कि भई आपने यहां कैसे किया हमें भी बताओ ना तो चलिए मैं आपको बता दू कि ये ट्रिक क्या है दोस्तो ये ट्रिक कुछ इस प्रकार की है कि सबसे पहले लिखे तो मेरी फ्रेंड ने लिखे 8,000, 8,600, 7,9 अब आपकी बारी है नंबर लिखने की तो चलिए मैं आपको बता दू कि इस चिटपत नंबर कैसे लिखे तो ये दिखिए दोस्तो यहां नंबर है ना 8,600, 7,9 तो आपको क्या करने का है कि इस 8,600, 7,9 में से 2 माइनस करने के कितने 2 माइनस करने के है तो 2 माइनस करने पर वह रह जाते हैं 8,600, 5,9 अब दोस्तो हमने यह जो 2 माइनस किये थे न तो वह दो आपको देखिए दोस्तो जो माइनस किये थे दो वह आपको यहां पर सामने लिखने के यहां पर यह दिखिए यहां पर सामने लिखने के दो दोस्तों, एक बार मैं फिर आपको डबल से बता देती हूं की 8696 में से हमें 2 मानस करने के ए कितने 2 और वह 2 दोस्तों, आपको वह 2 यहाँ पर सामने लिखने के यह दिके यहाँ पर सामने लिखने के है इस प्रकार और इस चिटको तो दोस्तों आपको इस प्रकार फोल्ड करके यहाँ पर रख देनी की है और अब आपकी फ्रेंड को इसके नीचे एक और फोल्ड डिजिट का नंबर लिखने के लिए कहिए तो आपकी फ्रेंड ने लिखे 5425 अब ध्यान से देखेगा दोस्तों अब आपकी बारी है नंबर लिखने की तो दोस्तों आपको नंबर इस प्रकार लिखने का है यह देखिए यह जो दो नंबर आएंगे ना दोस्तों इन दो नंबर की टोकल कितनी आनी चाहिए 9 आनी चाहिए देखिए हमने इधर क्या किये था ये देखिए मेरी फ्रेंड ने लिखे थे 2645 तो देखिए दोस्तों मैंने उसके नीचे क्या लिखे थे ये देखिए 7354 तो देखिए दोस्तों इन दो नंबर्स की इन दो नमबर्स की टोटल कितनी आती है दोस्तों? 9 आती है 2 प्लस 7 तो कितने होते है दोस्तों? 9 होते है 6 प्लस 3 9 होते है 4 प्लस 5 9 होते है उसी प्रकार 5 प्लस 4 कितने होते है? 9 होते है तो ठीक उसी प्रकार दोस्तो आपको यहाँ पर इस प्रकार नमबर लिखने का है कि इन दो नमबर्स की टोटल 9 आनी चाहिए अब देखिए यहाँ पर 5 है तो मैं यहाँ पर 4 लिखती हूँ तो दोस्तो 5 और 4 कितने होते हैं? 9 होते हैं दोस्तों, अब यहाँ पर 2 है, तो मैं यहाँ पर 7 लिखती हूँ, तो 2 प्लस 7, तो कितने होते हैं? 9 होते हैं, देखें, यहाँ पर 4 है, तो मैं यहाँ पर 5 लिखती हूँ, 4 प्लस 5, तो कितने होते हैं? 9 होते हैं, अब देखें दोस्तों, यहाँ पर 5 है, तो मैं यहाँ पर 4 लिखती हूं 5 प्लस 4 तो इसकी टोटल आती है 9 और फिर दोस्तों आपको अपनी फ्रेंड को इसके नीचे एक और फोर डिजिट का नंबर लिखने के लिए कहिएगा तो आपकी फ्रेंड ने लिखे 3725 अब दोस्तों आपकी बारी है तो दोस्तों मैं यहां पर कहना चाहूंग आपकी फ्रेंड कोई भी बी नंबर लिखे आपको कोई परेशानी नहीं आपको तो सिर्फ यह ध्यान रखने का है कि इन दो नंबर्स की टोटल 9 आनी चाहिए देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर देखिए मेरी फ्रेंड ने लिखेती 3510 तो दोस्तों मैंने लिखेती 6490 तो देखिए इन दो नमबर्स की टोटल दोस्तों 9 आती है 3 प्लस 6 बराबर 9 होते है 5 प्लस 4 9 होते है 1 प्लस 8 9 होते है 0 प्लस 9 9 होते है तो दोस्तों हमें ठीक उसी प्रकार इन दो नमबर्स की टोटल इस प्रकार लेने की है कि 9 आने चाहिए तो देखिए दोस्तों यहाँ पर 5 है तो मैं यहाँ पर 4 लिखती हूँ 5 प्लस 4 तो वह होते है 9 देखिए यहाँ पर 2 है तो मैं यहाँ पर 7 लिखती है 9 अब देखिए दोस्तों यहाँ पर 7 है तो मैं यहाँ पर 2 लिखती हूँ 7 प्लस 2 तो वह होते है 9 देखिए दोस्तों यहाँ पर 3 है तो मैं यहाँ पर 6 लिखती हूँ 3 प्लस 6 तो वह होते है दोस्तों 9 तो दोस्तो अब आप अपनी फ्रेंड को सभी numbers की total करने के लिए कहिए तो दोस्तो total आती है 28,695 और अब आप अपनी friend को इस chit को खोलने के लिए कहिएगा तो ये देखिए दोस्तो मैं आपको यह chit खोल कर बताती हूं तो ये देखिए दोस्तों ये देखिए सेम नंबर ये देखिए इस चिट मेंं भी ये देखिए 28.655 है और जो हमने टोटल की अमारा जो एंसर आया है वहा है 28.655 तो दोस्तों यह सेम नंबर देखकर आपका फ्रेंड चॉप जाएंगा तो दोस्तों यह धमाल ट्रीक आप अपने दोस्तों के साथ जरूर ट्राई कीजिएगा और दोस्तों इस ट्रीक को देखकर आपके दोस्तों हैरान परिशान होंगे कि याद यहाँ आपने कैसे किया हमें भी बताऊना हमें भी बताऊना तो दोस्तो मुझे comment करकर जरूर बताईएगा कि आप में से किस-किस ने यह trick अपने दोस्तों के साथ try की यदि दोस्तो आपको मेरा यह video अच्छा लगा हो तो मेरे इस video को like कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में